देश में विस्थापितों का दर्द बहुत पहले से रहा है, चाहे वो कोई भी राज्य क्यों ना हो। इसी कड़ी में उत्तराखंड के पौड़ी जिले के झिरना से विस्थापित सैकड़ों परिवारों को 27 साल बाद भी भूमि का मालिकाना हक नहीं मिला है, जिसके बाद विस्थापित परिवार ने आने वाले विधानसभा चुनाव में वोट से बहिष्कार का ऐलान किया है। इसी कड़ी में गांव वालों ने घरों में काले झंडे और पोस्टर लगा दिए हैं, जिनमें आने वाले विधानसभा चुनाव का बहिष्कार करने का ऐलान किया है। आपको बता दें कि साल उन्नीस सौ चौरानवे में पौड़ी के ग्राम धारा झिरना और कोठीरों के सैकड़ों परिवारों को कॉर्बेट रिजर्व में जंगली जानवरों के आतंक के चलते विस्थापित कर काशीपुर के मानपुर, प्रतापपुर और रामनगर के आम पोखरा में बसाया गया। तत्कालीन तहसील के जमीन भी आवंटित कर दी गई थी, लेकिन 27 साल गुजरने के बाद भी उन्हें मालिकाना हक नहीं मिल पाया। स्थानीय लोगों ने कहा है कि 27 सालों से मालिकाना हक नहीं मिलने की वजह से वो सभी अपने भू स्वामित्व संबंधित अभिलेखों को काशीपुर तहसील में ऑनलाइन दर्ज करवाने के लिए संघर्ष कर रहे हैं। लोगों ने कहा है कि विस्थापित परिवारों को सरकारी योजनाओं और यहां तक कि किसान सम्मान निधि और लोन तक नहीं मिल पा रहा है। इसके बाद थकार कर उन्होंने ये फैसला लिया है कि वो लोग चुनाव का बहिष्कार करेंगे।
यहाँ की ज़मीनें थी ये वाइल्ड लाइफ के अंतर्गत आती थी, यहाँ पे कार्बेट नेशनल पार्क के नज़दीक लगती हुई, तो वहाँ से जो गवर्नमेंट ने अलाउड करी ज़मीन इनको यहाँ पे करी अलाउड डिस्ट्रिक्ट नैनीताल में। डिस्ट्रिक्ट नैनीताल से ये ग्राम राजस्व ग्राम में तो आ गया है और यहाँ पे जो इनको सौंपा गया है, मतलब 108 हेक्टेयर भूमि थी यहाँ पे इनके पास, ठीक है, 99 हेक्टेयर भूमि ये दे रहे हैं ऑन ग्राउंड, कागजों में 108 है, तो इस वजह से यहाँ की तहसील वाले एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं और इस कारण हमारी रजिस्ट्री भी नहीं हो पाई है। तो हम चाहते हैं हमारी जो ज़मीनों की रजिस्ट्री हो, हमें मालिकाना हक मिले, उसके विरोध में यहाँ पे काले झंडे लगाए गए हैं। इस कारण से गांव वाले विरोध कर रहे हैं। सत्ताईस सत्ताईस साल हो चुके हैं।
कितने
तो कर तकरीबन यहाँ ढाई सौ से साढ़े तीन सौ परिवार होंगे।
कितने परिवार होंगे तकरीबन? वोट कितने होंगे?
आ, वोट होंगे कम से कम दो ढाई हज़ार।
कितनी बार वोट डाल चुके हो आप?
अब लगा लीजिए सत्ताईस साल में कितने बार जो हो गए, कम से कम सात।
लगातार डाल रहे हैं।
हाँ, लगातार डाल रहे हैं।
तो चुनाव बहिष्कार का मुख्य कारण यही है कि।
हाँ, यही है, ज़मीनों का मालिकाना हक ना मिल पाना।
देखिए, वहाँ पर वो वन की भूमि थी जहाँ पर हम रहते थे आसपास चारों तरफ से, तो लेकिन उसमें जानवर हमें परेशान करते थे। तो साहब हमने फिर कहा कि या तो देखिए हमें यहाँ से आप ट्रांसफ़र कर दीजिए हमारा, और या फिर जो है साहब जानवरों को संभालिए। तो फिर काफ़ी प्रयासों के बाद उसके लिए भी काफ़ी प्रयास हमें करने लगे कि लोगों ने साहब की जो राजस्व ग्राम था हमारा, क्योंकि बहुत काफ़ी जनसंख्या थी, तो हमने कहा साहब हमें ट्रांसफ़र दीजिए। फिर कई समय बाद कई कागजी कार्रवाई के बाद हमें साहब ग्राम धारा जिन्ना कोठरो वगैरह को ट्रांसफ़र दिया गया। कुछ लोग यहाँ ग्राम मानपुर में बसे, कुछ लोग आगे प्रतापपुर रेंज में बसे, कुछ आम पोखरा एक उसमें नैनीताल जिला आता है वहाँ पर बसे। ये वजह रही हमारी यहाँ ट्रांसफ़र होने की। लेकिन इतने साल बाद हम वहीं के वहीं हैं, यहाँ कि पहले हम सही थे जहाँ मैं मानता हूँ।
कितने परिवार होंगे, कितने साल हो गए?
लगभग हमें यहाँ पर साहब सत्ताईस से अट्ठाईस साल हो चुके हैं और परिवार इस समय दो सौ चौरासी से 300 के बीच हो चुके हैं और दिनों दिन संख्या बढ़ती जा रही है, क्योंकि कई मजबूरियां जब सरकार हमें कोई सुविधा नहीं देती है।
तो वहीं स्थानीय महिलाएं भी इस बार विरोध में उतर गई हैं। महिलाओं का कहना है कि इस बार किसी भी हाल में हम वोट नहीं करेंगे, हम कई सालों से यहाँ बेवारिश हैं।
नहीं करेंगे हम। हमारी सरकार नहीं बनी, सत्ताईस साल से हम यहाँ वारिस बे, बेवारिस बैठे हैं। सरकार हमारी नहीं, हम सरकार के नहीं। हम हमने हर जगह से प्रयास करके देख लिया है, इसलिए हम वोट देने का बिल्कुल इच्छुक नहीं है। हमने काले झंडे लगा रखे हैं, बहिष्कार करते हैं हम वोट का, और सरकार जब तक हमारी नहीं सुनेगी हम सरकार को वोट नहीं देंगे।
हर घर के।
हाँ, हर घर के आगे ये चुनाव का वो लगा हुआ है, पोस्टर लगे हुए हैं, इसलिए हम वोट नहीं देंगे।
अब देखना होगा कि क्या कोई नेता इनके गांव में आता है और आकर इन्हें मालिकाना हक दिलाता है या फिर यूं ही इनकी जिंदगी चलती रहेगी, और क्या वाकई में वोट बहिष्कार से इसका हल निकल पाएगा। पंजाब केसरी टीवी के लिए udham singh nagar से निजामुद्दीन शेख की रिपोर्ट।